Hey guys, welcome to my channel glam with Prachi. आप सब कैसे हो? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अगेन मैं आज आप लोग के साथ karwachauthlook लेकर के आ गई हूँ। एंड गाइस सॉरी, मेरे से ना स्टार्टिंग की दो तीन क्लिप मिस हो गई, just like foundation, concealer, compact powder, तीनों की क्लिप गायब हो गई हैं, पता नहीं कैसे। तो यहाँ पर मैं जितने भी प्रोडक्ट यूज कर रही हूँ ना, उन सब का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फाउंडेशन, कंसीलर, कॉम्पैक्ट पाउडर का भी मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं एब्रो फिल कर लूँगी और ये मैं कैमिलियन का एब्रो पाउडर यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अच्छा है। मैं इसको आप लोग को एक दो बार दिखा भी चुकी हूँ। और इसका जो ब्रश है ना वो काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा लुक दे देता है, शेप काफ़ी अच्छा आ जाता है एब्रो का। और लिटरली आज मुझे बहुत रिग्रेट हो रहा है कि मेरे से कैसे इतनी बड़ी गलती हो गई। मैंने शुरू के दो तीन जो स्टेप थे वो सारे मेरे मिस हो गए हैं और मैंने बनाया था बट पता नहीं कैसे वो क्लिप कहाँ चली गई। अभी ऐड करते टाइम मैं देख रही हूँ कि वो क्लिप है ही नहीं। आईब्रो फिल करने के बाद मैं पर्पल का टू इन वन ब्रॉन्जर लगा रही हूँ और काफ़ी अच्छा है, इसमें दोनों सेट आपको मिल जाएंगे। तो बस मैं इसको लगा लूँगी। और लिटरली आज वॉइस ओवर करते करते भी ना मुझे बहुत दुख हो रहा है कि यार मेरे से तीन क्लिप मिस हो गई। एक फाउंडेशन वाली थी, एक कंसीलर वाली थी और एक कॉम्पैक्ट पाउडर। तो वैसे तो जो मैंने पिछली बार यूज किया था वही है दोनों, फिटमी का फाउंडेशन था और स्टिक वर्क की कंसीलर था और वही बनाना वाला कॉम्पैक्ट पाउडर था। तो लिंक वैसे मैं उन तीनों का भी दे दूँगी, मिस हो गया तो क्या करूँ, पता नहीं कहाँ चला गया। और अभी मैं आई शेडो लगा रही हूँ, तो मैं सबसे पहले गोल्डन कलर का लगाऊंगी, जिस कलर की मैंने चुन्नी ले रखी है ना उसी कलर का मैं आई शेडो लगाऊंगी और उसके ऊपर से मैं हल्का हल्का रेड आई शेडो अप्लाई कर लूँगी, तो काफ़ी अच्छा लुक आएगा। और ये जो गोल्डन वाला है ना ये थोड़ा सा ग्लिटरी लुक देता है, तो काफ़ी अच्छा लगेगा। अभी आप लोग देख सकते हो हल्का हल्का दिख रहा है, बट जब मैं रेड अप्लाई करूँगी ना तो और अच्छे से उभर करके आएगा मेरा आई शेडो। और लहंगा मैंने सोचा था कोई डार्क कलर का पहनूंगी, बट मेरे पास ऑप्शन में यही था क्योंकि अभी करवा चौथ आ रहा है ना, तो एक ऑप्शन में मैंने रखा हुआ है करवा चौथ में पहनने के लिए, तो इसलिए यही मुझे दिखा सामने, तो मैंने सोचा चलो ठीक है इसको ही ले लेती हूँ। और ये, ये जो चुन्नी है ना ये मैंने सूट वाली ले रखी है क्योंकि इसकी चुन्नी बहुत हल्की थी तो मुझे अच्छी नहीं लग रही थी, तो इसलिए। और अभी मैं आप लोग को पास से भी दिखा दे रही हूँ, ये आप लोग देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है रेड और गोल्डन का कॉम्बिनेशन। आई शेडो लगाने के बाद जो फॉल आउट हुआ है उसको मैं ब्रश की हेल्प से हटा लूँगी और इसीलिए मैंने ज़्यादा कॉम्पैक्ट पाउडर यूज किया था ताकि बाद में मैं इसको हटा सकूँ।
और अभी आती है आईलाइनर की बारी, तो मैं स्टे क्वर्की का आईलाइनर लगा रही हूँ। और सच बोलूँ तो मेरा पसंदीदा आईलाइनर तो स्विस ब्यूटी वाला ही है, जो मैं कई बार आप लोग को दिखा चुकी हूँ। वो सूखने के बाद ना उसकी एक लेयर बन जाती है ना, तो फिर आप अपने हाथ से भी निकाल सकते हो, तो ठीक है। लेकिन अलग अलग लगाना चाहिए ना, कभी कुछ लगाओ कभी कुछ लगाओ, ज़रूरी नहीं कि जो सबसे ज़्यादा आपको पसंद हो हमेशा वही लगाओ। और अभी मैं पर्पल का मस्कारा लगा रही हूँ ताकि जो मेरी रियल लेसेज हैं और जो फेक आई लेसेज हैं वो दोनों आपस में चिपक जाएं और निकलने का कोई चांस ना रहे, इसलिए लगा लूँगी। वैसे तो अच्छे से चिपक गई हैं। और आज ना मैंने मिडिल वाला बन बनाया हुआ है, ना एकदम ऊपर ना एकदम नीचे, बीचों बीच वाला बनाया हुआ है। और अभी मैं सेम वही गोल्डन आई शेडो ले करके लोअर लाइन पे लगा लूँगी। तो आज मैं ब्लैक वाला काजल नहीं लगाऊंगी, सिर्फ यही गोल्डन कलर लगाऊंगी। ब्लश के लिए मैं यहाँ पर फेसेज कनाडा का ब्लश यूज कर रही हूँ और ये लिक्विड फॉर्म में है। कुछ ड्राई वाले ब्लश भी आते हैं ना, बट ये कुछ लिपस्टिक काइंड ऑफ है, तो बस इसको मैं लगा लूँगी और एक से दो कोट में ही अच्छा कलर आ जाता है। तो मैं अपनी फिंगर की हेल्प से ही इसको लगा लूँगी, क्योंकि लिक्विड वाला है ना तो फिंगर में बहुत आसानी से आ जाता है। और ब्लश लगाने के बाद फिर हाइलाइटर लगाऊँगी। तो आज मैं हाइलाइटर भी लिक्विड वाला ही लगा रही हूँ। ब्लश मैंने लिक्विड वाला लगाया तो हाइलाइटर भी लिक्विड वाला ही लगा ले रही हूँ। तो ये मैं पर्पल का लगा रही हूँ। और पर्पल वाले इस ब्लश में ना आपको दो शेड अवेलेबल होंगे, एक थोड़ा डार्क रहेगा और एक लाइट रहेगा। तो जो लाइट वाला है ना मैं उसको लगाऊंगी, डार्क वाला थोड़ा सा रेडिश लुक देता है इसलिए मैं उसको नहीं लगाऊंगी। तो आप लोग देख सकते हो मेरा ऑलमोस्ट मेकअप कंप्लीट हो गया है, बट अभी मैंने लिपस्टिक नहीं लगाया। मुझे लगा उससे पहले मैं आप लोग को लुक दिखा दे रही हूँ और ऐसे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है ना। तो यहाँ पर मैं पर्पल की रेड कलर की लिपस्टिक लगा रही हूँ और काफ़ी अच्छी लगती है ये मुझे। वैसे भी मुझे रेड कलर की लिपस्टिक बहुत पसंद है, आप लोग बहुत बारी देखते हो मुझे लगाते हुए। और आज मैंने ना रेड चूड़ा पहना है, रेड बन पे मैंने फ्लावर लगाया हुआ है, तो मुझे लगा रेड लिपस्टिक काफ़ी अच्छी जमेगी। और मेरी जो ज्वेलरी है ना उसमें भी रेड कलर का वर्क हो रखा है, तो काफ़ी अच्छा जाएगा, मैच होगा सब आपस में। और जो मेरा लहंगा है ना वो काफ़ी लाइट कलर में था, तो मुझे लगा ये सब मैं थोड़ा सा डार्क पहन लूँगी ना तो थोड़ा सा लहंगे को कवर कर लेगा। ये ज्वेलरी मैंने अमेज़ोन से मंगाया हुआ था और काफ़ी मुझे अच्छे प्राइस पे मिल गई थी। आई थिंक 500 के अराउंड पे पड़ गई थी और हैवी भी है काफ़ी। अगर आप एज अ ब्राइडल पहनना चाहती हो ना तब भी पहन सकती हो, बस आप इसके साथ एक लॉन्ग वाला भी सेट कर सकती हो, तो आप इसको ब्राइडल लुक में भी क्रिएट कर सकती हो।
और पूरा हैवी लुक देता है ये ज्वेलरी। तो इसके साथ ना मैं आज नाक की नथ भी पहनने वाली हूँ। जी हाँ, पिछली बार मैंने नहीं पहना हुआ था ना, तो पिछली बार मैंने साड़ी पहना हुआ था तो इतना ज़रूरी भी नहीं मुझे लगा था। और इस बार लहंगा के साथ नाक की नथ ना पहनो तो बड़ा अधूरा अधूरा सा लगता है। स्पेशली अगर मैरिड वुमन हो आप तब तो नाक की नथ लहंगा के साथ ज़रूरी पहनना चाहिए, तभी आपका लुक कंप्लीट होता है। तो बस अभी मैं ने इयर रिंग भी डाली है और अब नाक की नथ का नंबर ही आता है। और आई थिंक मैंने ना जब से चैनल स्टार्ट किया है, जितने भी लुक निकाले ना, कभी आज तक मैंने नाक की नथ पहनी ही नहीं थी, फर्स्ट टाइम ही मैं पहन रही हूँ। तो अभी मैं अपने वीडियो के एंड करती हूँ। तो अगर मेरा वीडियो और ये मेरा लुक पसंद आया हो तो एक लाइक कर देना, और अगर न्यू हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब भी करके ही जाना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को तुरंत मिल जाए। और मैं मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।